नमस्कार दोस्तों, गोड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को एक मेकानिक्स सब्जेक्ट से परचित कराऊंगा, जिसको हिंदी में यांत्रीकी कहते हैं, मैं इसमें जेनरल सिर्फ आपको उससे परचित करा रहा हूं, डीटेल, उसका विस्तृत, अध्यान हम लोग थोड़े समय के बात करेंगे, तो मेकैनिक्स है क्या, मेकैनिक्स इंजिनियरिंग की वह साखा है, जो किसी बल का क्या प्रभाव पड़ता है, किसी वस्तू पर यह बताता है, ठीक है, मतलब यहां पर बल और वस्तू पर प्रभाव, इसी पर हम लोग पढ़ते हैं, जैसे अगर मैं किसी चीज को धक्का दूँ, तो क्या होगा, जीधर मैं धक्का दे रहा हूं, उधर वो चीज चलनी शुरू हो जाएगी, ठीक है, तो यही क्या असर पढ़ता है, यह हम लोग इसमें सीखते हैं, अब यहां पर थोड़ा और आपको आगे बता दू कि वस्तू क्या हो सकता है, बहुत तरह कि वस्तू हो सकती है, तो यदी हम गैस पर बल का आसर पढ़ते हैं, तो उसको हम लोग कहते हैं pneumatics, यदि हम liquid पर, liquid मितलब draw, draw पर अगर हम उसका असर पढ़ते हैं, तो हम लोग उसको कहते हैं hydrostatics या hydraulics, ठीक है, दोनों अलग-अलग चीजे हैं, वो हम लोग जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे, इसके विशाय में बताऊंगा, लेकिन अभी फिलाल, यह जो subject है hydraulic या hydrostatic, ऐसे बस्तूओं पर बल का असर हम लोग पढ़ते हैं, जो draw अवस्था में हैं, ठीक है, यदि हम solid पर, solid या, मैं यहाँ पर जितने शब्द हैं, वो अंग्रेजी के यूज करूँगा, लेकिन आपको बताऊंगा हिंदी में, ठीक है, तो solid, जो वस्तूओं पर अगर बल का असर पढ़ रहे हैं हम लोग, तो इसको कहते हैं, mechanics, ठीक है, अब mechanics में भी, अब दो चीजें हैं, वस्तूओं जो है, वह, rigid हो सकता है, rigid मतलब और नम्या, या elastic हो सकता है, मतलब नम्या, ठीक है, तो यदि हम elastic वस्तूओं पर असर पढ़ रहे हैं, तो उसको कहते हैं, strength of material, अब मैं यह उम्मीद करता हूँ, कि आपको पता है, कि elastic body क्या है, elastic body वह है, जिस पर यदि आपने बल लगाया है, तो वस्तूओं में विक्रीती पैदा होगी, या उसकी लंबाई बढ़ जाएगी, चोड़ाई बढ़ जाएगी, चप्ता पर हो जाएगा, इस तरह का जो भी परिवर्तन उसमें कुछ न कुछ होगा, लेकिन जैसे ही हम बल को हटाएंगे, या जो भी कारक है उसका, उसको हम जैसे ही हटाएंगे, वो फिर से वापस अपनी पुरानी अवस्ता में आ जाएगा, तो ऐसे वस्तूओं को हम कहेंगे, elastic body, ठीक है, दूसरा हुआ आपका rigid body या आ नम में body, तो आ नम में body हुआ है, जिस पर बल लगाएंगे, लेकिन उसमें कोई भी विक्रिती पैदा नहीं होगी, उसकी size में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, आकार में कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, उसको हम कहेंगे rigid body, ठीक है, तो जैसा मैंने बताया कि elastic body हो सकती है, उस पर असर की पढ़ाई हम लोग करते हैं, strength of material में, mechanics में हम लोग rigid body के उपर बल का क्या असर पढ़ रहा है या force का क्या असर पढ़ रहा है यह हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है, तो अभी हम लोग जो भी पढ़ेंगे वो सब rigid body के उपर हम लोग पढ़ेंगे, अब ठीक है, बल हमने लगा दिया, तो दो चीजें हो सकती हैं, जैसे मैंने दिवाल को पूष किया, धक्का दिया, तो क्या होगा, दिवाल हीलेगा नहीं, लेकिन ऐसा तो नहीं है, हमने उस पर बल नहीं लगाया, ठीक है, दूसरा हो सकता है, अगर दिवाल कमजोर है, मैंने बल लगाया, तो दिवाल टूट गई, ठीक है, तो दोर चीजें हो सकती है, तो दिवाल अगर नहीं टूटी, उसका मतलब वो स्थेर अवस्था में है, ठीक है, और अगर दिवाल तूट गई, मतलब वो गतिज अवस्था में है, ठीक है, तो अगर हम गतिज अवस्था में अध्यान कर रहे हैं, तो उसको कहते हैं, डाइनमिक्स, ठीक है, समझ में आ गया, और यदि वस्थू की अवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो उसको कहते हैं हम स्टैक्स, दोनों ही हमारे मेकैनिक्स के भाग हैं, लेकिन स्थिर वस्थू के लिए स्टैक्स, गतिज वस्थू के लिए या मूविंग ऑब्जेक्ट्स के लिए डाइनमिक्स, ये दो अलग भागों में इसको माटा गया है, ठीक है, अब हम लोग जो तो statics की पढ़ाई के लिए हम लोग आगले lecture में हम लोग force से सुरुवात करेंगे dynamics भी हम लोग पढ़ेंगे लेकिन थोड़े समय के बाद तो पहले statics से सुरुवात करते हैं statics में सबसे पहली चीत जो हम लोग पढ़ेंगे वह है force के विशय में force या बल ठीक है अब दो चार उदाहरन आपको बता दू जैसे मैंने बताया दिवाल को धक्का देने वाली बात ठीक है तो वह कोई उदाहरन हो सकता है दूसरा है टेबल पर कोई किताब पड़ी हुई है वो इस्थिर अवस्था में है लेकिन उसको प्रिथवी अपने केंद्र की ओर खीच रहा है जिसको गुरुत्वा कर्शन बल कहते हैं तो फोर्स तो लग रहा है तो उसकी अवस्था में क्या होगा क्या परिवर्थन होगा नहीं होगा ठीक है कितनी दूर तक नहीं होगा इस तरह की चीजों का अध्यान हम लोग स्टैटिक्स में या मेकैनिक्स के स्टैटिक्स पार्ट में करते हैं ठीक है दूसरा एक एक सीड़ी दिवाल के सारे आप टिकाते हैं जिस पर चड़के आप उचाई पर कुछ काम करते हैं ठीक है तो यदि सीड़ी को आपने दिवाल पर टिकाया और वो लग भग लंबवत लगभग लंबवत है तो उस स्थिती में सीड़ी दिवाल के पर फिसलेगी नहीं वह वहीं पर खड़ी रहेगी ठीक है लेकिन उसमें भी बहुत सारी चीजें हैं जिनका अध्यान हम करेंगे जैसे घर्षन बल या फ्रिक्ष्नल फोर्स कितना है सीड़ी की लंबाई कितनी है उसका वजन कितना है उस पे कितने वजन का आदमी चड़ रहा है ये सब चीजों पर निर्भर करेगा कि वो फिसलेगी कि नहीं फिसलेगी लेकिन समझने के लिए सिंपल आसान तरीके से मैं ये कह सकता हूँ कि सीड़ी लगभग लंबवत है वर् ठीक है तो अब सीड़ी जमीन पर फिसल के आ गई क्यों आ गई भाई तो उसका कुछ तो कारण होगा तो वो कारण हम लोग आगे पढ़ेंगे दूसरी भाशा में कहिए जो निमेरिकल प्रॉब्लम से रिलेटेड है सांखी की तो उसमें क्या पढ़ेंगे हम लोग कि कितना फोर्स लगाएंगे तो सीड़ी हमारी रूकी रहेगी उसके जड़ के पास या उसके बॉटम में कितना फोर्स लगाएं तो वो अपनी आवस्था में रूकी रहे या कितने एंगल पर हम उसको सीड़ी को रख सकते हैं ताकि वो फिसले नहीं ठीक है तो इस तरह के बहुत स रहा हूँ, वह मैं आपका फोर्स या बल ले रहा हूँ, ठीक है?